तकरीबन तेईस साल बाद हमें स्कूल विजिट करने का मौका मिला। इस स्कूल से हमारी कई यादें जुड़ी हुई है, क्योंकि मैं और मेरी वाइफ दोनों ने यहाँ से पढ़ाई की है। ये जो ग्राउंड आप देख रहे हैं, यहाँ पे हमारा असेंबली हुआ करता था, उस स्टेज पे ही फ्लैग होस्टिंग भी होता था। मुझे कई बार तिरंगे को as a scout captain salute करने का मौका मिला है। इस रोड पे मेरी ट्रुप होती थी और मैं अपने स्काउट के लोगों को कमांड यहाँ से किया करता था। आप राइट साइड में देख सकते हैं, खेलने के लिए कई खेलों की यहाँ पे व्यवस्था की गई, जैसे कि kho kho, kabaddi, basketball, football, hockey आदि कई सारे खेल यहाँ पे हुआ करते थे। सारे खेलों का उच्च, बहुत ही अच्छा उत्तम किस्म का व्यवस्था था यहाँ पे। सामने बहुत ही बड़ा और घना जंगल है। जब मैं क्लास सिक्स सेवन में था तो अपने दोस्तों के साथ एक बार स्काउट का चाकू लेके शिकार करने चला गया था। ये जो प्लेइंग एरिया है ये न्यूली डेवलप्ड है, तब नहीं हुआ करता था, अभी इसे नया बनाया गया है। तो हमारी बहुत ही अच्छी यादें, बचपन की यादें इस स्कूल से जुड़ी हुई है, जिसे बिल्कुल भी भुलाया नहीं जा सकता है। बहुत सारे न्यू डेवलपमेंट स्कूल स्कूल में हुए हैं जो तब नहीं थे, तकरीबन तेईस साल बाद, चौबीस साल बाद जब हम आए तो मिला। ये जो बिल्डिंग्स देख रहे हैं ये तब नहीं हुआ करता था, ये एडमिनिस्ट्रेटिव ब्लॉक लगभग नया बनाया गया है। जब मैं गया तो यहाँ पे कुछ टीचर से हमारी मुलाकात हुई। ये पीने का व्यवस्था आज से पच्चीस साल तीस साल पहले बिल्कुल ऐसा ही था, पानी लोग यहीं से पिया करते थे। हम जब स्कूल के ग्राउंड से आते थे दौड़ करके तो यहाँ से पानी पीने के बाद क्लासेस में जाते थे। यहाँ पे एक ओपन टॉयलेट हुआ करता था जो अब बिल्कुल भी नहीं है। तो चलिए तब अब मैं आपको आगे ग्राउंड दिखाता हूँ। तब मैं अपने बच्चे की उम्र का होऊंगा जब मैंने स्कूल को ज्वाइन किया था। इसी अपने आज मैं अपने बच्चे के साथ तेईस साल के बाद आया हूँ। मेरी वाइफ और हम लोग साथ ही पढ़ा करते थे। ये जो फुटबॉल ग्राउंड है इसमें हमें कई बार खेलने का मौका मिला। फुटबॉल हम लोग ज़्यादा खेला करते थे क्योंकि फुटबॉल में लोगों को इक्वल अपॉर्चुनिटी मिलता है खेलने के लिए। देखिए मेरा बच्चा भी पूछ रहा है कि क्या मैं खेल लूँ यहाँ पे। फुटबॉल में, क्रिकेट में काफ़ी कम समय होता था, किसी को बैटिंग मिलता था, किसी को बॉलिंग मिलता था, नहीं मिलता था, तो लोग फुटबॉल खेलना प्रेफर करते थे। सब लोग को इक्वल अपॉर्चुनिटी मिलता था और सब लोग इंजॉय करते थे। सामने एक छोटा सा डैम जैसा है जिसमें पानी स्टोर किया जाता है, वहाँ से पानी सप्लाई होता है पूरे बीएसएफ कैंप, बीएसएफ को। और कई बार, एक दो बार तो मैं अपने दोस्तों के साथ उसमें जा कर के आ, मतलब डैम में स्विमिंग भी किया हूँ, वो भी यादें हैं हमारी, ठीक है। तो ये जो देख रहे हैं, ये जो फुटबॉल का जो है, यहाँ पे क्रिकेट का कभी-कभी हम लोग विकेट बना देते थे फुटबॉल के गोल पोस्ट को, और यहाँ से मैंने इस साइड में कई सिक्सेस लगाए हैं। इस तरफ जो आप देख रहे हैं, ये येलो कलर का जो बिल्डिंग है, यहाँ तक मैंने सिक्सेस लगाए हैं। यहाँ पे टेंट हुआ करता था, टेंट में हमारी पढ़ाई हुई कर, होती थी। अब वो टेंट हटा दिया गया है, क्लासरूम ज़्यादा चूँकि बन चुके हैं, ये एरिया डेवलप हो गया है, बहुत सारे क्लासरूम नए बने हैं, इसलिए टेंट को हटा दिया गया है। टेंट के नीचे से ही पानी भरता था और वो एक अलग तरह का ही एक्सपीरियंस हुआ करता था। अच्छा चलिए, अब हमें जाने का समय जाने का समय हो चुका है। तो उम्मीद है आप लोगों को ये वीडियो पसंद आएगी। ये एग्जिट गेट से हम लोग बाहर हो गए। तब जो खुशी होती थी शायद आज वो खुशी नहीं है। आप लोगों को अब अगर आप वीडियो देखेंगे तो मुझे लगता है कि आपकी भी यादें ताज़ा हो जाएंगी। अगर आपकी यादें ताज़ा हो जाए तो मैं वीडियो और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।